नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलो दोस्तों शुरुआत करते हैं। तो आज करेंगे हम न्यूज़ पे व्यूज़ करेंगे, क्योंकि आज आरबीएल बैंक के अंदर जो गिरावट देखने को मिली है बहुत अल्टीमेट गिरावट है। गिरावट की वजह भी आपको थोड़ी देर में बताऊंगा और कैसा nifty का आज का trading सेशन वो भी एक्सप्लेन करेंगे। तो प्लीज़ अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। देखिए मैं nifty के ऊपर कोई प्रेडिक्शन तो कभी करता नहीं हूँ, बट क्योंकि आप मेरे चैनल के साथ जुड़े तो डे बाई डे आपको अपडेशन देना बहुत ज़रूरी होता है। साथ ही साथ हम लोग क्या करते हैं, शेयर को कवर करते हैं, क्योंकि देखिए nifty तो उतार चढ़ाव होता रहता है, बट कुछ शेयरों के अंदर क्या होता है, सही समय पर इन्वेस्ट करना, सही समय पर एग्जिट करना और अपने कैपिटल को ग्रो करना। जो हमारा एम है हमारे चैनल का कि आपको किसी भी तरह से कैपिटल लॉस ना हो। देखिए आज nifty 2.64% गिरावट लगा के बंद हुआ। ये उतार चढ़ाव की काफ़ी ज़्यादा वजह थी, क्योंकि आज लाइफ टाइम लो जा चुका था प्राइस रेट हमारा एनआरआई का, ठीक है। और साथ ही साथ जो बड़े बड़े large cap bank, large cap जो भी stocks थे उनके अंदर भी अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली। जिस तरह से nifty के अंदर गिरावट है और कई सारे कई सारे stock थे जो लार्ज कैप अपने फिफ्टी लो के आसपास ट्रेड कर रहे थे। सेकंड एलआईसी का जो शेयर गिर रहा था उसके वजह उसके उस वजह से भी बाजार के अंदर गिरावट देखने को मिली। मेनली आज लार्ज कैप के अंदर गिरावट हुई, जिस वजह से बाजार ने ऐसा मूवमेंट दिखाया और बाजार के अंदर अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली। बट देखिए कल क्या होने वाला, कल बाजार के अंदर थोड़ा सा मॉर्निंग सीजन जो रहने वाला थोड़ा सा पीक रहेगा, बट डे आफ्टर के बाद धीरे धीरे रिकवरी होकर पॉजिटिव टेरिटरी में मार्केट क्लोज होगा कल के दिन। बट हम बात करें आरबीएल बैंक के बारे में, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। देखिए आरबीएल बैंक के अंदर फ्राइडे को एक, सैटरडे को एक न्यूज़ निकल के आई थी। तो आरबीएल बैंक के अंदर क्या हुआ था, आज तो आरबीएल बैंक ने ऑल टाइम लो बना दिया, जो इनकी नए चीफ को अपॉइंट करा था आरबीआई के द्वारा। देख सकते हैं आरबीआई ने डिक्लेयर करा था as a private bank RBL को। साथ ही साथ उनका जो उनका जो चीफ बनाए गए थे वो बनाया गया था R Subramaniam Kumar will be the take over the new bank chief for the period of three years, यानी तीन साल के लिए इनको चीफ बनाया गया है आरबीएल बैंक का आर सुब्रमण्यम कुमार को। देखिए अब इसमें क्या हुआ है आज के दिन, ये गिरावट की वजह मैं बता दूं क्यों, क्योंकि देखिए आर सुब्रमण्यम कुमार यस बैंक के अंदर भी चीफ थे, ठीक है। तो ये देखिए यही जो बैंकिंग एनालाइजर थे बड़े बड़े, उन्होंने एनालाइज करा कि सेम रिपीट ना हो जाए यस बैंक के अकॉर्डिंग। जैसे लाइक यस बैंक गिरावट की तरफ गया था, यस बैंक में घोटाले हुए, उसकी तरह ये रिबाउंड ना हो, उस, उसकी तरह ये काम ना करे, क्योंकि आरबीएल बैंक इतना गिरना तेईस परसेंट बहुत बड़ी बात होती है। शेयर एक दिन में तेईस परसेंट गिरा, उसकी कोई वजह होती है। तो जो investor थे उन्होंने इसे एक्सेप्ट नहीं करा। उनके according R Subramaniam Kumar RBL bank के चीफ के अकॉर्डिंग सही पोजीशन नहीं है उनके लिए, वो उसको एक्सेप्ट नहीं करा। वो उनका मानना है कि अगर आर सुब्रमण्यम कुमार रहेंगे तो बैंक उतनी अच्छा परफॉर्मेंस नहीं करेगा जिस बिहाफ पे आरबीएल बैंक कर रहा था आगे की trading. इसलिए सीनियर बैंकिंग एनालिस्ट जितने भी थे उन्होंने कहना यह है। और आर मिस्टर सुब्रमण्यम कुमार का जो एक्सपीरियंस है पीएसयू बैंक के अंदर रहा है, ठीक है ना, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट के अंदर भी रहा है और साथ ही साथ गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ के अंदर भी रहा है। और देखिए इनों का डी एच एल एफ के साथ भी इनों का वो रहे हैं ये लोग, ठीक है ना, आरबीएल बैंक के अकॉर्डिंग डी एच एल एफ में रहे हैं। तो मेनली कहानी क्या है कि जो आर सुब्रमण्यम कुमार हैं उन्हों जो investor लोग हैं उन्होंने एक्सेप्ट नहीं करा है, आरबीएल बैंक का चीफ बनाया गया आरबीएल के द्वारा, वो उन्होंने एक्सेप्ट नहीं करा, जिस वजह से बाजार के अंदर आज इतनी खासी गिरावट देखने को मिली आरबीएल बैंक के शेयर के अंदर, ठीक है ना। गिरावट की वजह मैंने आपको बता दी है। अब थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। देख सकते हैं आर सुब्रमण्यम कुमार सर ये है, ठीक है। तो ये इनका एक्सपीरियंस है चालीस साल से ऊपर का पीएसयू बैंक के अंदर है, ठीक है ना। D H L F, Yes bank, इन सारे चीज़ों इन डी एच एल एफ के अंदर भी ये रहे हैं और यस बैंक के अंदर भी ये रहे हैं, जिसका खामियाजा देखने को मिला आज आरबीएल बैंक के शेयर के अंदर। पहला ही दिन था trading का और पहले ही दिन trading के अंदर तेईस परसेंट की गिरावट देखने को मिली है। आप देख सकते हैं आज मोटा मोटा बाईस पॉइंट एटी नाइन परसेंट गिरावट ला के बंद हुआ। आज ये ओपन होता है एक सौ दो रुपये पच्चीस पैसे पे, हाई मारा एक सौ दो रुपये पच्चीस पैसे का, लो मारा इसने छियासी रुपये पैंतीस पैसे का। फिफ्टी टू हाई है इसका, दो दो सौ छब्बीस रुपये चालीस पैसे का फिफ्टी टू आज के दिन, क्योंकि आज ये ऑल टाइम लो जा चुका है, क्योंकि ये लिस्टिंग ही दो सौ के आसपास हुआ था। आज अब तो शेयर काफ़ी ज़्यादा नीचे ट्रेड कर रहा है, आप देख सकते हैं तेईस परसेंट गिरना बहुत बड़ी बात है। तो देखिए आप चार्ट पे भी क्या मूवमेंट है, कुछ नहीं। देखिए शेयर के अंदर चार्ट पे कोई सपोर्ट देखने को नहीं मिल रहा है। चार्ट के अंदर आरएसआई ओवरसेल बहुत जोन में जा चुका है, थोड़ा बहुत रिबाउंड होगा। अब भी इसमें सही समय नहीं इसमें इन्वेस्ट करने का। आपको क्या करना है, जब तक ये एक दो trading सेशन पॉजिटिव टेरिटरी में क्लोज नहीं करता है, ठीक है ना, जब तक यानी कि ये पॉजिटिव टेरिटरी में क्लोज नहीं होता, ग्रीन कैंडल में क्लोज नहीं होता दो तीन trading सेशन, क्योंकि देखिए अभी भी इसमें प्रॉफिट बुकिंग होगी, क्योंकि 52 लो के आसपास जा चुका है, ऑल टाइम लो पे जा चुका है शेयर, तो इसमें और गिरावट अभी आगे चल के होगी। जब तक ये रिबाउंड नहीं करता, तीन चार trading सेशन ये पॉजिटिव क्लोज नहीं करता, जब तक आप इसमें इन्वेस्ट नहीं करेंगे। अगर आपके पास है छोटा मोटा लॉस हो तो निकल जाइए, ये मत सोचिए कि रिबाउंड करेगा। यस बैंक का जो बड़े बड़े एनालाइजर हैं उन्होंने यस बैंक का उदाहरण देते हुए इसके अंदर गिरावट की वजह बताई है। तो वही वजह बता रहा हूँ कि गिरावट होगी इसमें आगे चल के, अभी और गिरावट इसमें बाकी है, क्योंकि चार्ट पे कहीं पे एक सपोर्ट देखने को नहीं मिल रहा है। शेयर अच्छी खासी गिरावट की तरफ भागने को तैयार है। तो आपको बिल्कुल भी इसको इन्वेस्ट नहीं करना है, इसके अंदर मौका है, बिल्कुल गिरावट के अंदर निकल जाइए इसके अंदर। अगर आपको छोटा मोटा लॉस है इसमें फिर से फ्रेश एंट्री करेंगे आप, जब तक ये तीन चार trading session close positive territory में क्लोज नहीं होता है। I hope ये वीडियो आपकी यूजफुल हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.